Hello friends and hello my dear students, आज आपका फिर से स्वागत है इस चैनल पर। आज हमारा टॉपिक है character of a happy life. ये एक पोएम है, इसे Sir Henry Wotton ने लिखा है। आज और आपसे कहना चाहूँगा कि आप इस वीडियो के लिए लाइक करें और इस चैनल के लिए सब्सक्राइब करें, जिससे कि मेरा हर आगे आने वाला वीडियो आपके यूट्यूब के इनबॉक्स में अपने आप पहुंच सके। तो हम पोएम स्टार्ट करते हैं, character of a happy life. सबसे पहले आप इसके फर्स्ट स्टेंजा पर आएंगे, इसको हम पढ़ते हैं, फिर इसको हम लाइन बाय लाइन इसकी समरी आपको हिंदी में बताएंगे। तो फर्स्ट स्टेंजा पहले आते हैं, how happy is he born or taught that serves not another's will, whose armour is his honest thought and simple truth his utmost skill. अब हम फिर से स्टार्टिंग से फर्स्ट लाइन पे आते हैं, आप देखते रहें ध्यान से। How happy is he born or taught, वह व्यक्ति कितना हैप्पी है, कितना प्रसन्न है जो यहाँ पैदा हुआ है और जिसने यहाँ पर शिक्षा पाई है। देखिए इस पोएम में हम आपको character of a happy life, एक प्रसन्न जीवन का चरित्र बता रहे हैं, एक प्रसन्न जीवन के चरित्र के बारे में बता रहे हैं, या हम कहें तो कि हम यहाँ पर एक प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं। तो ये इस पोएम का टाइटल है, character of a happy life, प्रसन्नचित जीवन व्यक्ति का चरित्र। अगली लाइन पे आएंगे, that serves not another's will, और उस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति ने किसी दूसरे की will means इच्छा का कभी उसने सेवा ना की हो, मतलब जो कभी किसी का गुलाम ना रहा हो, स्वयं स्वयं का राजा रहा हो। Whose armour is his strong thought, और उस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति के आर्मर रक्षा कवच उसके ऑनेस्ट थॉट पवित्र विचार होते हैं। ऐसे प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति के रक्षा कवच उसके पवित्र विचार होते हैं। And simple truth his utmost skill, और सिंपल ट्रुथ और सर्वसाधारण सत्य ही उसकी ऑटमोस्ट स्किल, उसकी प्रमुख योग्यता होती है। कहने का अभिप्राय यह है कि प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति की जो प्रमुख योग्यता होती है वो सत्य बोलना होती है, सत्यवादिता। अब आप अगले स्टेंजा पर आएंगे, इसको पहले हम पढ़ेंगे, उसके बाद इसका लाइन बाय लाइन आपको हम हिंदी में अर्थ बताएंगे। हम पढ़ते हैं, whose passions not his masters are, whose soul is still prepared for death, untied unto the world with care of princely love or vulgar breath.
Whose passions not his masters are, इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति की पैशंस भावनाएँ उसकी मास्टर्स स्वामी नहीं होती। कहने का प्राय यह है कि ये प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति अपने भावनाओं का गुलाम नहीं होता। हम लोग के यहाँ भावना में बह जाते हैं और कभी अच्छा काम कभी बुरा काम कर जाते हैं, लेकिन ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति अपनी भावनाओं में नहीं बहता। Whose soul is still prepared for death, और इसकी सोल मीन्स आत्मा प्रिपेयर तैयार रहती है डेथ मृत्यु के लिए। इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति की आत्मा मृत्यु के लिए सदैव तैयार रहती है। मतलब ये मृत्यु से नहीं डरता है, इसे मृत्यु का कभी कोई डर नहीं होता है। Untied unto the world with care, और इस वर्ल्ड विद केयर, इस चिंता रूपी संसार में, इस चिंताओं से भरे संसार में ये अनटाइड रहता है, ये बंधन मुक्त रहता है। ये कभी इस चिंता रूपी संसार में किसी बात की चिंता नहीं करता, जैसे कि हम लोग बात बात पे हर बात की चिंता करते रहते हैं, अपने भविष्य की चिंता करते रहते हैं, पर ये किसी बात की चिंता नहीं करता है। और प्रिंसली लव और वल्गर ब्रीथ, ना तो ये चिंता इस बात की करता है कि इसे प्रिंसली लव, इसे राजकुमारों जैसा प्यार मिले, और या और ना ही चिंता इस बात की करता है कि इसे वल्गर ब्रीथ, कोई इसे अपशब्द बोले, यदि कोई इसे अपशब्द ही बोलता है तो ये उसकी चिंता नहीं करता। मतलब दोनों कंडीशन में ये एक जैसा रहता है। अब इसका अगले स्टेंजा हम पढ़ेंगे। Who hath his life from rumours freed, whose conscience is his strong retreat, whose state can neither flatterers feed, nor ruin make oppressors great. अब इसका अर्थ समझते हैं। Who hath his life from rumours freed, ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति अपने लाइफ जीवन के लिए फ्रीड मीन्स फ्री, मुक्त, स्वतंत्र रखता है रूमर्स अफवाहों से। ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति अपने जीवन के लिए अफवाहों से या आधारहीन विचारों से स्वतंत्र रखता है। ये किसी भी बात की अफवाह में नहीं आता, जैसे कि आज हम लोग आ जाते हैं अफवाह में। Whose conscience is his strong retreat, और इस प्रसन्न रहने वाली व्यक्ति की कंसाइंस अंतर आत्मा ही इसकी स्ट्रॉन्ग रिट्रीट, इसकी शरण स्थली होती है। भाई इसकी शरण स्थली होती है। Whose state can neither flatterers feed, और इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति की स्थिति के लिए फ्लैटरस चापलूस भी नहीं कर, कर सकते।
कहने का अभिप्राय ये है कि ये प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति चापलूसों की बातों में भी नहीं आता। जैसे कि जो चापलूस लोग होते हैं वो हमारी अत्यधिक प्रशंसा करते हैं, हम, हम अच्छा काम करें उस पर भी प्रशंसा, बुरा काम करें उस पर भी प्रशंसा। तो ऐसे चापलूस लोगों की बातों में ये नहीं आता है, चापलूसों से भी अपने आप को ये मुक्त रखता है। Nor ruin make oppressors great. Oppressors means अत्याचारी या क्रूर व्यक्ति, और ना ही ये अत्याचारी और क्रूर व्यक्तियों से डरता है कि वो इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति को नष्ट कर देंगे, वो ऐसे लोगों से भी वो नहीं डरता है। अब आप अगले स्टेंजा पे आएंगे। Who envies none whom chance doth raise, nor vice who never understood how deepest wounds are given with praise, nor rules of state but rules of good. अब इसको समझते हैं। Who envies none, और ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति कभी किसी से कोई इन्वीज, इन्वीज मीन्स ईर्ष्या, घृणा, नफरत, ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति कभी किसी से नफरत नहीं करता है। हुम चांस डथ रेज, ना तो ये नफरत उन लोगों से करता है जो अपने भाग्यवश जिन्हें समाज में आगे बढ़ने का मौका मिला है, तरक्की करने का मौका मिला है, ये उनसे नफरत नहीं करता। हम आप लोग देखते हैं जैसे हमारे समाज में कोई व्यक्ति तरक्की जल्दी कर लेता है, जल्दी कोई अच्छा पद पा लेता है, तो उससे हम लोग नफरत करने लगते हैं। हमें अपने दुख से, से परेशानी नहीं होती, हम लोगों के लिए दूसरों के सुख से परेशानी होती है। लेकिन इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति के लिए दूसरे लोगों के सुख से भी कोई परेशानी नहीं होती, ये उससे भी कोई ईर्ष्या नहीं करता है। नॉर वाइज, और ना ही ये ईर्ष्या उन लोगों से करता है जो बुरे साधनों का प्रयोग करके या गलत तरीके से पैसे वाले हुए हैं, उन्होंने नाम कमाया है, तो ये ना तो अच्छे लोगों से ना गलत लोगों से, ये किसी से भी कोई ईर्ष्या नहीं करता है। Who never understood, और ना ही ये इन चीज़ों को समझता है। How deepest wounds are given with praise, चाहे इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति की कोई प्रेज कितने भी प्रशंसा करे और उसे कितने भी प्रशंसा रूपी डीपेस्ट गहरे बाउंड्स घाव दे, लेकिन वो ऐसे लोगों की बातों में भी नहीं आता। प्रशंसा के जाल में तो ये कभी फंसता ही नहीं है। प्रशंसा बोले तो तारीफ। No rules of state but rules of good, ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति नो रूल्स ऑफ स्टेट, ये किसी राज्य पर शासन नहीं करता, बल्कि रूल्स ऑफ गुड, ये अच्छाई पर शासन करता है। देखिए राज्य पर शासन तो वो करेगा जो ज़्यादा ही महान होगा, ज़्यादा ही पैसे वाला होगा, तो ये आवश्यक नहीं कि इस प्रसन्न रहने वाले व्यक्ति के पास बहुत संसाधन हो, बहुत ज़मीन जगह हो, बहुत पैसा हो, लेकिन हाँ इसकी एक अच्छाई, इसके पास एक क्वालिटी होती है, इसके पास अच्छाई होती है, ये अच्छाई पर शासन करता है। तो ये कहा गया है कि no rules of state but rules of good. ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति किसी राज्य पर शासन नहीं करता, बल्कि ये अच्छाई पर शासन करता है। अब हम अगला स्टेंजा पढ़ेंगे। Who God doth late and early pray. और ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति गॉड ईश्वर की लेट एंड अर्ली प्रे, हर समय प्रे प्रार्थना करता है। ये ईश्वर की हर समय वंदना करता है। मोर ऑफ his grace, और ईश्वर से इसको दया प्राप्त होती है, दया भावना ईश्वर से इसको प्राप्त होती है। देन गिफ्ट्स टू लैंड, और ईश्वर से इसे आशीर्वाद प्राप्त होते हैं। Who entertains the harmless day, और ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति इंटरटेन्स मनोरंजन करता है, स्वयं का मनोरंजन करता है। द हार्मलेस डे, अपने स्वयं के दिन का मनोरंजन करता है बिना किसी को कोई हार्म पहुंचाए, किसी को कोई नुकसान पहुंचाए। आज के इंसान में क्या है, उसे दूसरों को नुकसान पहुंचाने में, दूसरों को कष्ट देने में उसे बहुत आनंद आता है। लेकिन हमारा ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति जो है वो दूसरों को बिना कोई नुकसान पहुंचाए, बिना कोई क्षति पहुंचाए स्वयं अपने आप का मनोरंजन करता है। With a well chosen book और फ्रेंड। और ये अपना मनोरंजन कैसे करता है, तो इसके मनोरंजन करने के दो साधन हैं इस हैप्पी मैन के, वो हैं या तो अच्छी किताबों को पढ़ के ये अपना मन, अपना मनोरंजन करता है, या फिर अच्छे दोस्तों के साथ ये रहता है। और मैं आप लोगों से भी कहना चाहूँगा कि हमें अच्छी किताबों से कुछ सीखना चाहिए। ये अच्छी किताबें ज्ञान का भंडार होती हैं, और हमें दोस्त भी फ्रेंड अच्छे लोगों को ही बनाना चाहिए। हम दोस्त उन लोगों को बनाएं जिनके अंदर अच्छी आदतें हों, उनको ना बनाएं जिनके अंदर गलत आदतें हों, जिनके अंदर ऐसे गलत विचार हों जो समाज को गलत रास्ते पर ले जाएं। अब हम सबसे लास्ट इसका स्टेंजा पढ़ते हैं। This man is free from servile bands of hope to rise or fear to fall, lord of himself though not of lands, and having nothing he hath all. अब लास्ट स्टेंजा की हम हिंदी समझते हैं। तो this man is free from servile bands, ये हैप्पी मैन जो होता है, ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति अपने आप को फ्री रखता है सर्वाइल बैंड्स, इस दुनिया के विभिन्न सांसारिक बंधनों से।
वे बेबंधन, वे परिस्थितियाँ जिसमें व्यक्ति किसी का गुलाम बन जाता है, इसमें व्यक्ति गुलामों की तरह कार्य करता है, तो वो ऐसे सारे बंधनों से ये हैप्पी मैन अपने आप को मुक्त रखता है, आज़ाद रखता है। Of hope to rise और फियर टू फॉल, ना तो ये ज़्यादा होप आशा करता है, उम्मीद करता है टू राइज आगे बढ़ने की, उठने की, तरक्की करने की, और फियर टू फॉल, और ना ही इसे कोई भय होता है, कोई डर होता है कि इसका पतन हो जाएगा, ये नीचे गिर जाएगा। ना तो ज़्यादा ये सुख की आशा करता है, ना ज़्यादा दुख की आशा करता है। लॉर्ड ऑफ हिमसेल्फ, ये स्वयं का स्वामी होता है, स्वयं का मालिक होता है। एक हैप्पी मैन स्वयं का मालिक होता है, स्वयं का भगवान होता है। The not of lands, यद्यपि ये किसी लैंड्स, किसी भूमि का, किसी संपत्ति का मालिक हो या ना हो, लेकिन ये प्रसन्न रहने वाला व्यक्ति स्वयं का मालिक होता है। And having nothing he hath all, और इस प्रकार से हैविंग नथिंग, इसके पास कुछ भी ना होकर, मतलब इसके पास कोई संपत्ति ना होकर, कोई पैसा ना होकर, कोई भूमि ना होकर भी ही हैथ ऑल, इसके पास सब कुछ होता है। तो कहा भी गया है यदि किसी व्यक्ति के पास अच्छे विचार होते हैं और जो अच्छाई का रास्ता अपनाता है तो ऐसे व्यक्ति के पास कुछ भी ना होकर भी सब कुछ होता है। और ऐसे उदाहरण हमारे देश में भी बहुत से देखने को मिले हैं, जिन लोगों के पास कुछ भी ना था फिर भी वो इस देश में ऐसा नाम कर गए कि कुछ भी ना होकर आज हम उनका नाम बड़ा गर्व और बड़े प्रेम से लेते हैं। ऐसे बहुत से हमारे देश में क्रांतिकारी लोग रहे हैं और ऐसे बहुत से राजनेता भी रहे हैं। तो इसी के साथ ये पोएम की समरी यहीं फिनिश होती है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आपको मेरा हर नया वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।